नमस्कार, भारत होम्योपैथी के यूट्यूब चैनल पर आपका स्वागत है। आज हम बात करेंगे सोरायसिस पेशेंट्स की डाइट के बारे में और डाइट के एक अहम हिस्से के बारे में हम बात करने वाले हैं, यानी breakfast की। अगर आप एक हेल्दी पर्सन भी हैं तो breakfast आपकी डाइट में एक बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है। वहीं जब आप एक सोरायसिस के पेशेंट हैं तो आपको healthy breakfast लेना बहुत ज़रूरी हो जाता है। सोरायसिस के पेशेंट्स में डाइट को लेकर बहुत ज़्यादा कन्फ्यूज़न होती है, क्योंकि कई डॉक्टर्स उन्हें ये बोल देते हैं कि आप ये चीज़ खाइए, कुछ डॉक्टर्स बोलते हैं ये चीज़ें तो आपके लिए खतरनाक हैं, अगर आप ये खाते हैं तो आपका सोरायसिस एग्रीवेट हो सकता है। तो ऐसे में सोरायसिस पेशेंट्स बहुत ज़्यादा कंफ्यूज हो जाते हैं, उन्हें समझ नहीं आता कि वो क्या खाएं और क्या ना खाएं। तो आज की वीडियो में मैं आपको वही चीज़ें बताने वाला हूं जो आपके लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। मैं आपको एक लिस्ट देने वाला हूं खाने की जो आप अपने breakfast में बनाकर खा सकते हैं। साथ ही मैं आपको कुछ ऐसी टिप्स भी देने वाला हूं जिन्हें जानकर आप ये समझ जाएंगे कि अगर आप कुछ भी बनाते हैं तो अगर आप इन बातों का ध्यान रख लेते हैं तो वो भी आपके लिए हेल्दी फूड में काउंट हो सकता है। तो सबसे पहले अगर आप psoriasis patient हैं तो आप अपने breakfast के खाने से यानी फूड से नमक को बिल्कुल हटा दीजिए, क्योंकि नमक आपके सोरायसिस को एग्रीवेट करता है। वहीं अगर आप अपने breakfast में लाल मिर्च, हरी मिर्च और गरम मसाले का इस्तेमाल करते हैं तो आप इन सभी मसालों को अपनी डाइट से बिल्कुल हटा दें, क्योंकि ये आपके सोरायसिस को एग्रीवेट करते हैं। इनका नेचर गर्म होता है, जब ये आप ये मसाले खाते हैं तो इनसे आपके शरीर में गर्मी बनती है और आपको sweating की प्रॉब्लम को झेलना पड़ता है। और जब sweating होती है तो सोरायसिस के जो आपके पैचेज हैं उन पर जब ये पसीना जाकर लगता है तो इससे आपके सोरायसिस के पैचेज एग्रीवेट हो जाते हैं, उनके साइज बढ़ जाते हैं, उनमें आपको इचिंगनेस की प्रॉब्लम देखने को मिलती है। तो ऐसे में आपको अपनी डाइट से, अपने breakfast से नमक को, लाल मिर्च को, हरी मिर्च को और garam masala को बिल्कुल अवॉइड कर देना। अब आप इनकी जगह क्या ले सकते हैं, तो आप इनकी जगह काली मिर्च का इस्तेमाल कर सकते हैं और नमक की जगह आप sendha namak का इस्तेमाल करें। sendha namak आपके लिए अच्छा रहता है और आप जब sendha namak का भी इस्तेमाल करें तो आप इसकी मात्रा भी कम ही रखें। वहीं आप हल्की सी हल्दी का इस्तेमाल कर सकते हैं, आप जीरे का इस्तेमाल कर सकते हैं, आप राई का इस्तेमाल कर सकते हैं और आप heeng का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। वहीं इंडिया की बात करें तो इंडिया में लोग खाने के बहुत शौकीन हैं और कोई भी खाने की चीज़ अच्छी बनाई जाती है तो उसमें तेल का इस्तेमाल बहुत ज़्यादा किया जाता है। तो ऐसे में psoriasis पेशेंट्स को तेल का भी खासा ख्याल रखना पड़ता है। तो ऐसे में psoriasis patients olive oil या फिर mustard oil यानी सरसों के तेल का इस्तेमाल कर सकते हैं। अगर आप रिफाइंड ऑयल का यूज़ करते हैं तो आप उसको बिल्कुल अपनी डाइट से हटा दीजिए। वहीं अगर आप dalda का इस्तेमाल करते हैं तो उसको भी आप बिल्कुल भी इस्तेमाल ना करें। वहीं अगर आप देसी घी का इस्तेमाल करना चाहते हैं तो आप हल्की सी मात्रा में देसी घी का इस्तेमाल कर सकते हैं अपना खाना बनाते समय। तो आप इन बातों का ध्यान रखकर अपने breakfast को बनाएं। तो सबसे पहले आप अपने breakfast में oats को शामिल कर सकते हैं। Oats यानी daliya, कुछ लोग इसे दलिए के नाम से भी जानते हैं। वैसे oats अलग होता है और daliya अलग होता है, और वहीं सोरायसिस के पेशेंट oats और daliya दोनों चीज़ों को खा सकते हैं। अब oats बनाते समय आपको ध्यान रखना है कि आप अगर नमकीन oats बना रहे हैं तो आप नमक का इस्तेमाल, कौन सा नमक इस्तेमाल करना है, अभी मैंने आपको बताया sendha namak का आपको इस्तेमाल करना है। वहीं जो मसालों की लिस्ट मैंने आपको दी है आप उन्हीं मसालों का इस्तेमाल करें। अगर आप लाल मिर्च या हरी मिर्च का इस्तेमाल करते हैं और garam masala का इस्तेमाल करते हैं तो आपका सोरायसिस एग्रीवेट हो सकता है। वहीं अगर आप मीठे oats खाना चाहते हैं तो आप मीठे oats खाते समय भी आपको एक चीज़ का ध्यान रखना है, जब आप दूध का इस्तेमाल करेंगे तो आप गाय के दूध का इस्तेमाल करें, और जब आप गाय के दूध का भी इस्तेमाल करेंगे तो उसे डाइल्यूट कर लें, मतलब कि आप ज़्यादा अमाउंट में दूध का इंटेक भी नहीं कर सकते क्योंकि आप psoriasis patient हैं और दूध भी आपके सोरायसिस को एग्रीवेट कर सकता है। तो ऐसे में आपको इन बातों का ख्याल रखना है। वहीं आप parantha भी खा सकते हैं, वहीं आप cheela खा सकते हैं। cheela जब आप खाते हैं तो आप उसमें उन वेजिटेबल्स का इस्तेमाल करें जो आपके लिए हेल्दी हैं, जो आपके डाइजेशन प्रोसेस को अच्छे रखें, ताकि आपको colitis और constipation जैसी प्रॉब्लम को फेस ना करना पड़े, क्योंकि colitis और constipation आपके psoriasis को एग्रीवेट कर देते हैं। वहीं कुछ व्यूअर्स हमारे साउथ इंडियन खाने को भी बहुत पसंद करते होंगे, तो आप अपने breakfast में idli खा सकते हैं, डोसा खा सकते हैं, plain dosa बना सकते हैं, medu vada और upma, इन चीज़ों को खा सकते हैं। वहीं जब आप idli या plain dosa बनाते हैं तो उसके साथ कई लोगों को sambhar खाने का बहुत शौक होता है, तो आप sambhar ना खाएं, क्योंकि sambhar जब आप बनाएंगे तो उसमें आप खट्टे का इस्तेमाल करेंगे और sambhar में खट्टे की क्वांटिटी बहुत ज़्यादा मिलती है। अगर आप अपने लिए स्पेसिफिक बना रहे हैं तो आप खट्टे को अवॉइड करके sambhar बना सकते हैं, तो आप sambhar भी खा सकते हैं, लेकिन आपको खट्टी चीज़ को बिल्कुल अवॉइड करना है, क्योंकि खट्टी चीज़ें भी आपके psoriasis को एग्रीवेट करती हैं। तो जब भी आप idli खाते हैं या डोसा खाते हैं तो आप sambhar को बिल्कुल अवॉइड करें, आप इन्हें प्लेन खा सकते हैं। अगर आप sambhar का इस्तेमाल करते हैं तो उसमें खट्टे की क्वांटिटी ज़्यादा होती है, ये आपके लिए हानिकारक हो सकता है। वहीं अगर आप मॉर्निंग में छाछ पीना चाहते हैं तो आप छाछ पी सकते हैं, लस्सी नहीं पी सकते। लस्सी और छाछ में अंतर होता है, लस्सी थोड़ी थिक होती है, वहीं छाछ थोड़ी हल्की होती है, तो आप इसको पी सकते हैं। अगर आप लस्सी पीने का सोचते हैं तो आप इसको बिल्कुल अवॉइड करें, ये आपके लिए खतरनाक है। वहीं अगर आप दूध पीना चाहते हैं तो अभी मैंने आपको daliya बनाते टाइम यानी oats बनाते टाइम मैंने आपको बताया था कि आप cow's milk का इस्तेमाल करें, तो अगर आप दूध पीना चाहते भी हैं तो आप cow's milk का ही इस्तेमाल करें, और या फिर आप डबल टोन्ड मिल्क का इस्तेमाल करें, और उसमें भी आप कोशिश करें कि आप हल्का सा पानी मिला लें, उसे डाइल्यूट कर लें, ये आपके लिए अच्छा रहेगा। वहीं अगर आप हलवा बनाकर खाना चाहते हैं तो आप सूजी का हलवा खा सकते हैं, आप रवे की खीर खा सकते हैं, रवे का हलवा खा सकते हैं, वहीं आप सूजी का हलवा, आटे का हलवा, ये सारी चीज़ें आप मॉर्निंग में ब्रेकफास्ट में अपने ऐड ऑन कर सकते हैं। वहीं आप फ्रूट्स भी खा सकते हैं, आप सेब खा सकते हैं, आप अमरूद खा सकते हैं, केला खा सकते हैं, पपीता खा सकते हैं। ये सारे फ्रूट्स ऐसे हैं जो आपके डाइजेशन प्रोसेस को सही रखते हैं। इससे आपको constipation और colitis जैसी प्रॉब्लम नहीं होती और आपकी डाइजेशन प्रोसेस नॉर्मली चलती रहती है। इससे क्या होता है, आपके शरीर में टॉक्सिन्स की अमाउंट बढ़ती नहीं है, वो बाहर निकलती रहती है और आपका सोराइसिस एग्रीवेट नहीं होता। तो ऐसे में अगर आप इन बातों का ध्यान रखते हैं और अपने ब्रेकफास्ट में इंक्लूड कर लेते हैं तो आप देखेंगे आपको बहुत जल्दी आपके सोराइसिस में आराम मिलेगा, आपका सोराइसिस एग्रीवेट नहीं होगा। अगर आपके सोराइसिस में आपको खुजली की प्रॉब्लम होती है, इचिंगनेस होती है, बर्निंग सेंसेशन महसूस होती है, तो आप देखेंगे आपको उसमें भी बहुत जल्दी रिलीफ देखने को मिलेगा। तो आप अपने ब्रेकफास्ट में इन सभी चीज़ों को खा सकते हैं। आप ऐसा भी कर सकते हैं, आप किसी दिन idli खाएं, किसी दिन plain dosa खाएं, किसी दिन आप daliya खाएं, किसी दिन आप oats खाएं। आप इस तरीके से अपने अकॉर्डिंगली इसको प्लान कर सकते हैं। और आप कोशिश करें आप एक बार में ज़्यादा खाना ना खाएं। अगर आप दिन में तीन बार खाना खाते हैं तो आप उसे बढ़ा दीजिए, आप उसे पाँच से छः बार कर दीजिए। इससे क्या होगा, आप खाने की क्वांटिटी कम खाएंगे और आपके डाइजेशन प्रोसेस को टाइम मिलेगा। और वहीं जब आप खाना ज़्यादा खाते हैं तो आपके डाइजेशन प्रोसेस को टाइम नहीं मिल पाता, आपके शरीर में टॉक्सिन्स भी बढ़ते हैं और वो आपके सोराइसिस को एग्रीवेट करते हैं। तो अगर आप psoriasis patient हैं तो आपको अपने खाने के टाइम शेड्यूल को थोड़ा चेंज करना होगा, आप उसे फाइव टू सिक्स टाइम्स कर दीजिए, इससे आपको बहुत जल्दी रिलीफ देखने को मिलेगा। तो आज की वीडियो में सिर्फ इतना ही। मुझे उम्मीद है आपको समझ आ गया होगा कि आप ब्रेकफास्ट में क्या-क्या चीजें खा सकते हैं और किन-किन बातों का आपको ध्यान रखना है। तो अगर इसके बाद भी आपके मन में कोई सवाल है या आप हमें कोई सजेशन देना चाहते हैं तो आप कमेंट बॉक्स में जाकर अपना सवाल भी हमसे पूछ सकते हैं और अपना सजेशन भी हमें दे सकते हैं। तो इस वीडियो में सिर्फ इतना ही। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी है तो आप इसे लाइक करें, साथ ही अगर आपको ये जानकारी यूजफुल लगी है तो आप इसे अपने दोस्तों और रिश्तेदारों के साथ जरूर शेयर करें। हो सकता है ये वीडियो उनके बहुत काम आए, तो आप इसे शेयर जरूर करें। और साथ ही अगर आप ऐसे ही इंफॉर्मेटिव वीडियोस और देखना चाहते हैं तो आप हमारे चैनल को अभी सब्सक्राइब करें। Thank you for watching.